हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मेरा नाम गायत्री असरी है और आज की वीडियो में मैं आपको साड़ी से बढ़िया सी ड्रेस बताने वाली हूँ जो आपको काफ़ी पसंद आने वाली है। तो पहले आप उस ड्रेस को देख लीजिएगा। तो देखिए, मैंने ये बनाई है मतलब साड़ी से गाउन बनाया, साड़ी गाउन बनाया और इसकी वीडियो यूट्यूब पे अभी तक किसी ने नहीं डाली है, मैंने ये बना कर डाली है। अगर आपको बनानी है इस ड्रेस को तो फटाफट से वीडियो को पूरा देखना और एंड तक देखना, तभी आपको समझ में आएगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है। देखिए पल्लू को आप किस तरह से इसको अलग से कर सकते हो, क्योंकि मैंने इसमें प्लीट्स भी डाली है, पल्लू में साइड में हुक लगाया और साइड में मैंने जो गाउन है उसके आई की है, ठीक है। इस प्रकार आप पल्लू को ले सकते हो। इसके दो तरीके हैं पल्लू को लेने के, वो भी मैं आपको बताऊँगी। देखिए, मैंने सोचा आप लोगों को कुछ नया दिखा देती हूँ, इसलिए मैंने कुछ नया ही इसमें क्रिएटिव जो है ड्रेस बनाई है। तो आप फटाफट से इस ड्रेस को ज़रूर बनाना अपने लिए, क्योंकि रक्षाबंधन भी आने वाली है। तो आप पुरानी साड़ी से नई साड़ी से किसी में भी बना सकते हो और ये पहनी हुई भी काफ़ी सुंदर लगती है। तो देखिए, दूसरी साइड से ये प्लीट्स के नीचे से आप इस पल्लू को ले सकते हो, यहाँ पे सेफ्टी पिन लगा सकते हो या फिर आई भी कर सकते हो। तो आप किसी भी तरह इसको यूज़ कर सकते हो, पहन सकते हो। तो देखिए, ये साड़ी ट्रेंड में आने वाली है, 2025 तक ये साड़ी ट्रेंड में रहेगी। तो फटाफट से आप पहले बना लीजिएगा ताकि आपको बाद में परेशानी ना हो, क्योंकि फेस्टिवल भी आने वाला है। तो देखिए, इसके लिए मैंने ये वाली साड़ी ली है। साड़ी के बारे में मैं बता देती हूँ। नीचे जो लेस लगी हुई है, बॉर्डर मतलब इसकी रेशम वाली बॉर्डर नहीं है, ये ले, जो लेस ही है। इसके साथ एक ब्लाउज़ का पीस भी है, मैं इसको यूज़ नहीं करूँगी। और देखिए, ये नीचे बॉर्डर है और मेरे खड़े प्रिंट में ये साड़ी है और सिल्क में है थोड़ी। तो आपके पास भी इस प्रकार की साड़ी हो सकती है, तो आप भी बना सकते हो अगर आपके पास इस प्रकार साड़ी है, पुरानी है नहीं जो भी है। और इसके साथ ही दोस्तों, मैंने यहाँ पर ये ब्लाउज़ का पीस लिया है, आप अस्तर भी ले सकते हो। तो मेरे पास ब्लाउज़ का पीस पड़ा था, मैं इसी को यूज़ करूँगी। और इसके साथ ही दोस्तों, ये देखिए मैंने क्या यूज़ किया है, इसके पेटीकोट को यूज़ किया है नीचे अस्तर लगाने के लिए। मैंने अस्तर का यूज़ नहीं किया है। ये आपके कम बजट में जो है साड़ी भी बन जाएगी, आपकी साड़ी भी यूज़ हो जाएगी और नए ट्रेंड में नए डिज़ाइन में आप इसको पहन सकते हो। सबसे पहले मैं ब्लाउज़ पे इसकी cutting करूँगी, ऊपर चोली वाला पार्ट होता है तो। तो देखिए, यहाँ पे मेरे पूरे गाउन की लंबाई जो है तिरपन इंच है, ठीक है, तिरपन पूरी है। ऊपर चोली वाला पार्ट पंद्रह इंच मैं रेडी रखूँगी, तो नीचे का जो पार्ट होगा वो मेरा थर्टी एट इंच का रेडी जो है रखना है मुझे। तो इस हिसाब से मुझे cutting करनी पड़ेगी, ठीक है। तो पहले मैं चोली वाला पार्ट निकालूंगी, वो मेरे पास जो ब्लाउज़ पीस पड़ा उसी में मैं निकालने वाली हूँ। और ब्लाउज़ जो ऊपर वाली चोली कैसे निकालनी, जैसे आप फ्रॉक कुर्ती बनाते हो उसकी चोली निकालते हो ना, सेम तरीके से निकालनी है, ठीक है। मैंने यहाँ पे 16 इंच लंबाई का निशान लगा लिया, 15 की रेडी रखनी है, उसमें एक इंच आपको प्लस करना है, 16 का निशान लगा लिया मैंने। उसके बाद सबसे पहले आपको तीरे का निशान लगाना है। मैंने यहाँ पे साढ़े छः इंच मतलब रखा है, जितना तीरा होता है ना उसका हाफ करके उतना ही मैंने आर्म होल साढ़े छः रखा है। साढ़े छः साढ़े छः बाई का मैं बॉक्स बना लूँगी। और ये मैं बताती हूँ ना, हर बार पीछे का गला छोटा होता है तो आपका जितना भी शोल्डर होता है उसका हाफ करके निशान लगता है, उसी तरह मैं लगा रही हूँ यहाँ पे। उसके बाद देखिए, गले का निशान मैं पौने तीन इंच का लगाऊंगी और शोल्डर की तरफ से एक इंच डाउन का निशान लगाऊंगी। उसके बाद आपको तिरछा मिला देना है गले के निशान के साथ। अब इसके बाद आपको चेस्ट का फिटिंग का निशान लगाना है। लूजिंग देने के बाद मैंने लगा दिया, डेढ़ इंच मार्जिन ले लेना है आपको, सवा इंच भी ले सकते हो। उसके बाद आराम होल की गोलाई कर देनी है सेंटर का निशान लगाना है और यहाँ पे मैंने पौना इंच का निशान लगाया, उसके बाद मैं यहाँ पे गुलाई कर दूँगी। तो ये मैं हर बार बताती भी हूँ और एकदम सिंपल सा है, इसमें कुछ भी नहीं है। देखिए मैंने नीचे ना कमर का निशान लगा लिया था, वीडियो मिस हो गई थी मेरी। तो देखिए मैंने यहाँ पे पहले साढ़े सात कमर का निशान लिया है, उसके बाद एक इंच मैंने डाट का लिया है, उसके बाद मैंने मार्जिन रखा है, ठीक है। उसके बाद डाट की चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और साइड से आधा आधा इंच का निशान लगाया क्योंकि ये डाट में कपड़ा जाएगा। इसके बाद आपको फिटिंग वाली जगह पे एक इंच का निशान लगाना, उसको तिरछा मिलाना ताकि आपका कपड़ा साइड से लटके नहीं। उसके बाद आपको एपेक्स की लंबाई का निशान लगाना, मैं साढ़े दस का लगाऊंगी और जो एपेक्स की चौड़ाई का निशान लगाऊंगी यानी कि चेस्ट के अकॉर्डिंग लाने लगाना होता है, ये मैंने साढ़े तीन का लगाया, नीचे एक इंच मैंने निशान लगाया, वहीं तक मैं जो डाट की लंबाई रखूँगी और इस प्रकार मैं जो एक इंच कपड़ा जो है डाट में दे दूंगी। और आर्म होल के आगे वाले फ्रंट वाले पल्ले की कटाई करने के लिए मैंने एक इंच का निशान लगाया, या फ्रंट अक्रॉस का भी निशान लगा सकते हो। इस प्रकार तिरछा मिलाना और यहाँ पे गुलाई कर देने। देखिए यहाँ पे मैं फटाफट बता रही हूँ आपको क्योंकि ये बातें मैं काफ़ी बार आपको बता चुकी हूँ। इसके बाद में मैंने गुलाई कर दिया यहाँ पे। अब इसके बाद आपको करना क्या, देखिए यहाँ पे आर्म होल की तरफ आप डाट डाल सकते हो। अगर आपके आर्म होल में झोल आ रहा हो तो इस प्रकार आप यहाँ पे डाट ले सकते हो। डाट मैंने अपेक्स पॉइंट के साथ सीधी लाइन मिलाई है और साढ़े तीन इंच की लंबाई रखी है डाट की। उसके बाद कपड़ा आप इसमें कितना लोगे, जितना आपका झोल उतना उतना कपड़ा यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। उसके अनुसार आपको डाट लगानी पड़ेगी। तो मैंने ये निशान लगा के आपको बता दिया है। अब इसके बाद पीछे वाले पल्ले के हिसाब से इसकी cutting कर देनी है। सिंपल सा मेथड है ना। अब इसके बाद जो cutting होगी ना, उसके बाद देखिए दूसरा पीस निकालूंगी। तो ये एक पीस है ना, आगे वाला पल्ला उसी को रखूँगी मैं, और पीछ मतलब ना एक तरफ से मेरे खुले खुला पार्ट है तो उस हिसाब से मुझे ना थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा रखना होगा क्योंकि सिलाई आएगी ना यहाँ पे, और जो सिलाई आएगी ना वो पीछे वाला पल्ला होगा और जो ऊपर रखा हुआ है ना वो मेरा फ्रंट वाला पल्ला हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कपड़ा लेते हुए मैंने इसकी cutting की है ताकि जो मेरा क्वार्टर इंच कपड़ा ना सिलाई में चला जाएगा, ठीक है। तो देखिए आप भी अगर आपके पास कपड़ा कम हो ना तो आप भी इस प्रकार कर सकते हो। अब इसके बाद आपको नोचेस लगाना ज़रूरी होता है, ये कंपलसरी है क्योंकि जब आप सिलाई करते हो ना तो ये काफ़ी काम आते हैं। इसके बाद पीछे वाले पल्ले पे मैं डाट का निशान भी उठा लूँगी, आपको भी इसी प्रकार उठाने हैं, ठीक है, जितना कपड़ा दबाना उतना। उसके बाद जो आगे वाला पल्ला है उसके आगे वाले आर्म होल की कटाई भी कर लेंगे। कटाई करने के बाद इसको मेन फैब्रिक पे cutting करना है और वो मैं कैसे करूँगी वो बाद में बताऊँगी, पहले मैं आपको पेटीकोट के बारे में बता देती हूँ, मतलब कैसे करना है। तो देखिए मेरे पास ये पेटीकोट है, ठीक है, नीचे से मैं इसको cutting नहीं करूँगी, ऐसे ही फोल्ड रहने दूँगी। उसके बाद सबसे पहले ऊपर से मैं जो इसका निफा है ना उसको cutting करूँगी, ठीक है। उसको cutting करने के बाद ही मैं आपको आगे बताऊंगी आपको करना क्या है। देखिए मेरे तो यहाँ पेटीकोट की जो लंबाई है ना मेरे हिसाब से मेरी पूरी आ रही है, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा आपकी लंबाई पेटीकोट के हिसाब जो है ना, पेटीकोट की लंबाई कितनी है उस हिसाब से आप ले लीजिएगा। तो मैंने इसकी cutting कर दी है। अब यहाँ पे देखिए साइड से ये खुला होगा, पहले आपको इसकी सिलाई लगानी होगी, ठीक है, वो भी मैं लगा लूँगी। और यहाँ पे कमर की तरफ देखिए मेरा यहाँ पे इक्कीस इंच का है, जबकि मेरी कमर कम है। इसको एडजस्ट कैसे करना है वो आपको मैं आगे पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ, ध्यान से वीडियो को देखिएगा, ठीक। तो मेरे पास यहाँ पे ये साड़ी है, पहले आप साड़ी के बारे में देख लीजिएगा ये मेरी कितने मीटर की साड़ी है, क्योंकि मुझे ना एक एक पॉइंट आपको बताना है। यहाँ पे देखिए ब्लाउज़ का पीस भी इसके साथ जुड़ा हुआ है।
पहले मैं इस ब्लाउज़ के पीस को अलग कर लूँगी, तो मैंने अलग कर लिया है। और साड़ी मेरी कितनी है वो भी मैं आपके सामने मेजरमेंट करके दिखाऊंगी, ताकि आपके पास कोई साड़ी हो तो आप इस प्रकार कर सकते हो, ठीक है। ये मेरी एक मीटर होगी, इसके बाद ये देखिए दो मीटर हो जाएगी। इस प्रकार दो मीटर होने के बाद मैं इसी कोई डबल करके नापूंगी तो ये मेरी चार मीटर हो जाएगी। तो देखिए मैं यहाँ पे आपको अच्छी तरह से समझाना चाहती हूँ क्योंकि मेरा काम आप लोगों को सिखाना ही है। अब इसके बाद देखिए चार मीटर मैंने मेजरमेंट कर लिया, अब इसके बाद एक मीटर मैंने और की, ये पाँच मीटर हो गई और ये सोलह इंच हो गई, यानी कि साढ़े पाँच मीटर है कुल मिला के, ठीक है। मैंने बता दिया आपको यहाँ पे। अब देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, मैं बॉर्डर को नहीं हटाऊंगी, इसको साथ ही रहने दूंगी। पहले सबसे पहले आपको पल्लू को cutting करना है, जहाँ तक बॉर्डर लगी हुई है ना पल्लू की, वो मैं पूरा हिस्सा cutting कर दूंगी। सवा दो मीटर का मेरा ये पल्लू है, तो मैंने यहाँ पे पल्लू को अलग कर लिया, cutting कर ली है। आप अपने हिसाब से पल्लू को जो है cutting कर सकते हो। अगर आपकी हाइट या हेल्थ ज़्यादा है ना, फिर आपको छः मीटर की साड़ी लेनी होगी, या फिर आप ब्लाउज जो साड़ी के साथ ब्लाउज आता है ना उसको यूज़ कर सकते हो चोली के लिए, ठीक है। तो मैं तो मैंने तो साढ़े पाँच में बनाई है। देखिए मेरा ये पीस बचा ना इतना, इसे में मैं नीचे का घेरा और जो चोली वाला पार्ट निकालूंगी। तो देखिए पीछे वाले जो चोली वाला पार्ट था ना पीछे, वहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली। ये खुला था ना मेरा, मैंने क्वार्टर इंच एक्स्ट्रा लिया था, वो मैंने सिलाई लगा ली। इसके बाद इसको मैंने फैब्रिक पे रख के cutting करना है, तो मैंने यहाँ पे रख लिया। इसके बाद इसकी cutting कर लेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे cutting भी कर लिया। इसके बाद इसको जो कपड़ा ना इसको मैं सीधा कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे इसकी cutting भी कर दी और सीधा कर लिया। इसके बाद मैंने चोली वाले पार्ट का भी कच्चा कर लिया है, ठीक है। इसकी फिनिशिंग कर लेंगे, तो मैंने फिनिशिंग भी कर लिया। अभी इसके बाद देखिए आपको करना क्या है, ये डाट है ना जो मैंने लगाई थी, आपको इसकी सिलाई लगानी होगी और जो दोनों पे लगाएंगे और उसका गला बनाएंगे। फ्रंट वाला गला बना लेती हूँ मैं, आपको दिखा देती हूँ किस तरह से। देखिए मैं यहाँ पर आपको थोड़ा फास्ट बता रही हूँ ना, और ये चोली वाला पार्ट मैं काफ़ी बार बताती भी हूँ आपको। मैंने फोल्ड कर लिया। इसके बाद मैं चौड़ाई पौने तीन इंच रखूँगी, लंबाई आप अपने अनुसार ले सकते हो। मैंने यहाँ पे साढ़े छः इंच रखी है, ठीक है, साढ़े छः इंच और चौड़ाई नीचे से भी मैं पौने तीन इंच रखूँगी। बॉक्स बनाऊँगी और इस बॉक्स में आप कोई भी मतलब किसी भी प्रकार का गला कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा पाँच छः में बनाया है, मेरा जो मैं यही गला बनाती हूँ अधिकतर। अब इसके बाद कपड़ा मैंने फोल्ड लिया, जो अस्तर वाला कपड़ा है, गले को इसके ऊपर रखेंगे फोल्ड वाली जगह पे। इसके बाद सेम तरीके से इसकी cutting कर देनी है, पट्टी निकालनी है इसके लिए, गले के लिए। तो आपको जितनी चौड़ी पट्टी चाहिए उस हिसाब से आप पट्टी निकाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे पट्टी भी निकाली। इसी प्रकार आपको पीछे वाले गले की भी पट्टी निकालनी है, cutting करना है गला, ठीक है। पीछे का गला मैं जो ढाई इंच का रखने वाली हूँ, ये भी ध्यान रखना। अब इसके बाद गले को ये जो गला बना है इसको फोल्ड करेंगे, फोल्ड मतलब साइड से, और उसको आपको जो चोली वाला पार्ट है आगे वाला उसके ऊपर रखना है सीधे पे, और आपको सिलाई लगानी है, ठीक है। तो मैं लगा लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे जो गला रेडी कर लिया, सिलाई लगा दी है, और ऊपर जो एक पैर की भी मैंने सिलाई लगा ली है, ठीक है। और पीछे वाला पल्ला उसमें मैंने गला अटैच जो है लगा लिया पट्टी। और अब इसके बाद शोल्डर को अटैच करना है, ठीक है। शोल्डर को अटैच करना भी सीधा है, सिंपल, कुछ भी नहीं है। मैं यहाँ पे आपको खाली प्रोसेस बता रही हूँ, अगर वीडियो ज़्यादा मतलब डिटेल के साथ बताती तो वीडियो मेरी एक घंटे की बन जाती।
तो यहाँ पे शोल्डर को अटैच करना है। अब इसके बाद आपको साइड वाली जो फिटिंग वाली सिलाई होती है ना, अपने अनुसार पहले फिटिंग वाली प्रॉपर आपको सिलाई लगानी है। उसके बाद आपको नीचे का घेरा कैसे तैयार करना वो बताती हूँ। तो देखिए मेरा यहाँ पे ये इतना कपड़ा बचा ना, आपको लंबाई रखनी है। तो लंबाई मैं नीचे से बॉर्डर जो चौड़ी है ना वहीं से मैं नीचे का पार्ट रखूँगी और ऊपर जो एक्स्ट्रा कपड़ा वो मेरा निकल जाएगा। तो आपको लंबाई के अनुसार यहाँ पे जो मेजरमेंट करना, मैं इसको पहले फोर फोल्ड करूँगी और निशान लगाऊंगी मुझे कितना चाहिए कपड़ा, ठीक है। उसी के हिसाब से मैं यहाँ पे निशान लगा के पहले आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे कपड़े को फोर फोल्ड कर लिया। लंबाई मैंने साढ़े अड़तीस इंच रखी है क्योंकि आधा इंच ऊपर सिलाई में भी तो जाने वाला अड़तीस इंच की मैं तैयार रखूँगी तो ठीक है। तो मैंने साढ़े अड़तीस इंच ले लिया। अब इसके बाद इसकी cutting कर देंगे, जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसकी। तो मैंने यहाँ पे cutting कर दिया। अब इसके बाद देखिए इसका जो कपड़ा ना मेरा, इसके दोनों किनारे ना, इसको आपस में आपको स्टिच करना उल्टी तरफ से। तो वो भी मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ उल्टी तरफ से। उसके बाद ही मैं आपको बताऊँगी आपको करना क्या है। यहाँ पे अंदर आप पिको भी कर सकते हो क्योंकि इसके धागे निकलते हैं। अब इसके बाद देखिए मैंने चोली की साइड वाली सिलाई लगा दी है, ऊपर जो शोल्डर को अटैच कर दिया, इसको सीधा करना। सीधा करने के बाद बताती हूँ जो मेरी कमर यहाँ पे कितनी है, ठीक है, आपको कैसे एडजस्ट करना है। तो मेरी कमर यहाँ पे है पंद्रह इंच, ठीक है, जबकि जो मेरे पेटीकोट की जो कमर आ रही थी वो मेरी इक्कीस इंच की आ रही थी। उसको सेट कैसे करेंगे, नीचे वाला अस्तर है ना ये। तो देखिए मेरी जो लंबाई है ना पेटीकोट की वो तो मैं पूरी यहाँ पे पूरी रखने वाली हूँ, ठीक। वो बता देती हूँ कितनी इंच की है मेरी यहाँ पे। तो मेरी यहाँ पे जो लंबाई है ना पूरी मेरी यहाँ पे पैंतीस इंच की है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे निशान लगा लेती हूँ, ऊपर सिलाई में भी तो जाएगा ना कपड़ा ऊपर थोड़ा थोड़ा। तो यहाँ पे मेरा जो साढ़े चौंतीस इंच रेडी हो जाएगा और जो मेरी साड़ी है वो मेरी अड़तीस इंच की है, तो ये मेरा जो पेटीकोट है वो मेरा चार इंच छोटा हो जाएगा, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। अब यहाँ पे देखिए अगर आपको अस्तर वाला कपड़ा लगाना तो वो कैसे लगाओगे, पहले आपको ए शेप में cutting करना है, ठीक है। ए शेप में cutting करोगे लेकिन कमर में आपको एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना होगा। वो क्यों लेना होगा, क्योंकि आपको साइड में डाट डालनी होगी, मतलब अंदर की तरफ दोनों तरफ आपको डाट डालनी होगी, वरना आपका हिप की साइड से जो है ये टाइट हो सकता है पेटीकोट या अस्तर, ठीक है। तो मेरा यहाँ पे इक्कीस इंच का है ऊपर कमर की तरफ से, मुझे थोड़ा छोटा करना, वो कैसे करूँगी देखिए पहले सेंटर से सेंटर को मिलाऊंगी मैं चोली का और नीचे का, ठीक है। मैंने मिला लिया। अब इसके बाद देखिए मेरा कपड़ा इतना एक्स्ट्रा है दोनों तरफ से। अब सबसे पहले मैं दोनों तरफ से एक एक इंच का निशान लगाऊंगी। वो क्यों लगाऊंगी, क्योंकि यहाँ पे मैं जो है एक इंच जो है डाट में ले लूँगी, जो बीच में दोनों तरफ मैं डाट डालूंगी उसके लिए मैंने एक्स्ट्रा निशान लगा लिया और इतना मेरा कपड़ा एक्स्ट्रा है तो यहाँ पे मैं साइड में सिलाई लगा लूँगी ये कपड़ा, ठीक है। तो ये मेरा एक्स्ट्रा होगा। तो अगर आप भी लगाओगे ना तो आपको एक एक इंच अस्तर का कपड़ा एक्स्ट्रा लेना होगा डाट के लिए, इस हिसाब से आपको निशान लगाना अगर आप ए शेप में भी cutting कर रहे हो तो, ठीक है। अगर हैवी साइज़ हो तो आपको पक्का ही लेना होगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ निशान लगा लिया। इसके बाद देखिए आपको जो मेरी सिलाई आई हुई ना पेटीकोट की, वहीं पे मैं डाट डाल दूंगी, ठीक है। और ये लंबाई पाँच इंच की रखी है और अंदर मैं आधा आधा मतलब एक इंच मेरा कपड़ा डाट में चला जाएगा, दोनों तरफ से आधा आधा इंच का मैं दबा दूंगी। अगर आपका सीधा ए शेप है तो आप इसी प्रकार डाट लगा सकते हो, लंबाई पाँच इंच और सेंटर से आप निशान लगाने के बाद चार या पाँच इंच की दूरी पर डाट लगा सकते हो इस प्रकार, ठीक है। एक इंच आप कपड़ा दबा सकते हो। दोनों तरफ से मैं डाट लगाऊंगी तो मैं ये डाट लगा लेती हूँ।
तो मैंने यहाँ पे डाट लगा लिया, कपड़ा दबा दिया एक एक इंच सिलाई के अंदर साइड से मेरा इतना कपड़ा एक्स्ट्रा है, इसकी मैं cutting कर दूंगी। तो देखिए मैं जो है डाट के बिना भी पेटीकोट को ऐसे भी लगा सकती थी, लेकिन मैंने आपको समझाने के लिए बताया था कि ए शेप में बनाऊँ तो आपको इसी प्रकार बनाना है। अब इसके बाद मेन फैब्रिक इसके साथ लगाना है, तो मैंने पेटीकोट को सीधा कर लिया है। अब देखिए ये Round के अंदर है ना पूरा, ये Round के अंदर मैंने सिलाई लगाई थी किनारे पर, ये Round में हो चुका है पूरा। और सिलाई मेरी आप मैंने आपको यहाँ पर दिखा दी है। देखिए सिलाई है ऊपर की तरफ, ये मेरी सिलाई लगी हुई है, मैंने सिलाई यहाँ पर लगाई हुई है। तो आप इस प्रकार दाब वाली सिलाई करके मतलब डबल सिलाई लगा सकते हो, इसे धागे भी आपके नहीं निकलेंगे। तो मैंने यहाँ पे आपको सिलाई नहीं दिखाई, पहले मैं इसको सीधा करूँगी। सीधा करने के बाद आपको अस्तर के इसको पूरे Round के साथ स्टिच करना है। समझ गए मैं क्या बताना चाहती हूँ आपको, यानी कि जो पेटीकोट है ना वो सेंटर में रहेगा, बीच में रहेगा, चारों तरफ इसका कपड़ा ये आ जाएगा। तो आपको जो सिलाई आई हो ना, पहले आपको जो पेटीकोट जो अस्तर है ना, पहले आपको उसका सेंटर निकालना पड़ेगा। सबसे पहले सेंटर निकालना ज़रूरी है, ये ध्यान रखा, क्योंकि यहाँ पे आपको प्लीट्स बनानी है ना, इसलिए सेंटर निकालना आपको ज़रूरी होगा। तो सेंटर का मैंने यहाँ पे निशान लगा दिया। अब इसके बाद जो सिलाई आई है कपड़े की, मेन फैब्रिक की, उसको आपको सेंटर से मिलाना है। तो मेरी सिलाई यहाँ पे आई हुई है, तो मैं इसको सेंटर में रखूँगी सिलाई को, ठीक है। तो यहाँ पे आप पहले पिन लगा लीजिएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा मुश्किल होता है सेट करना। अब देखिए राइट साइड में आपको कपड़े को अटैच नहीं करना है, आपको लेफ्ट की साइड में जाना है। यहाँ पे आपको सुई से पहले पिन अप कर लेना है, ठीक है। फिर पता चल जाएगा ना कपड़ा कितना बचा है साइड में आपका। तो देखिए मैं ये चारों तरफ से ना इसको पिन अप कर दूंगी। और देखिए पीछे की तरफ आप जो डाट लगाई ना पेटीकोट की भी, अस्तर की, आपको साड़ी की भी डाट लगानी होगी, लेकिन मैं इसको अलग अलग ही डाट लगा रही हूँ, आप साथ कभी मत लगाना। तो मैं यहाँ पे डेढ़ इंच कपड़ा अंदर दबाऊंगी डाट में, साड़ी का डाट की तरफ डाट ही आएगी। और इसके बाद मैं यहाँ कपड़े को पिन अप कर लेती हूँ। जो डाट है ना लगाई है वो बाद में मैं डाट लगा दूंगी। तो डाट के लिए मैंने कपड़ा फोल्ड कर लिया यहाँ पे डेढ़ इंच का, दोनों तरफ से दो डाट आएगी पीछे दो, ठीक है। ये ध्यान रखना, साड़ी की डाट आएगी दो पीछे। पेटीकोट के साथ उसको अटैच नहीं करना, अलग से कपड़े को अटैच करना है। तो मैंने यहाँ पूरे Round में इसको स्टिच जो है जोड़ लिया पिनों से, ठीक है। मैंने तो मतलब पूरे पीछे दो डाट भी लगा लिया, कपड़ा डाट में ले लिया। अब इसके बाद आपको दिखाती हूँ किस तरह से ये दिखता है। ये देखिए, ये इतना कपड़ा मेरा बचा Round में, मैंने इसको इसके साथ अटैच कर लिया है। मुझे आशा है कि आपको समझ में आ, आ रहा होगा, मैं आपको समझाने की तो कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। ये कपड़ा ये बच गया पूरा Round के अंदर। अब आपको इसकी प्लेट्स बनानी है, वो भी सेंटर से बनानी है। यहाँ पे सेंटर का जो मैंने सिलाई लगाई थी ना, जो सिलाई सेंटर में आई है, वहीं पे आपको प्लीट्स बनानी होगी और सेंटर में बनानी होगी। जैसे बेल्ट वाली साड़ी बनाते हो ना, प्लीट्स बनाते हो, सेम तरीके से यहाँ पे आपको भी प्लीट्स बनानी होगी। और जो ऊपर वाली प्लीट्स होगी ना, वो थोड़ी बड़ी प्लीट्स होगी, दो इंच। तो आपको इस हिसाब से प्लीट्स बनानी है। और जब प्लीट बनाते हो ना तो आपको पिनों का भी यूज़ करना है, क्योंकि बिना पिन के आप प्लीट नहीं बना सकते, क्योंकि ये बार बार फिसलती है। तो मैंने यहाँ पे पिनें लगा ली है, पिनों को अटैच कर लिया। इसके बाद देखिए मैंने पूरे में कपड़े को अटैच कर लिया पिनों के द्वारा। अब आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पे एक बात भी ध्यान से सुन लीजिएगा कि मैंने जो सेंटर वाली सिलाई लगाई थी वो मैंने सेंटर में रखी। आप चाहो तो इसको थोड़ा अंदर की तरफ भी ले सकते हो, ताकि जब आप पहनो तो सिलाई दिखे ना आपकी। वैसे भी दिखने वाली नहीं है ये, ताकि इस थोड़ी अंदर की तरफ होगी ना तो वो दिखेगी भी नहीं। उसके बाद प्लीट्स को सेट करना, ऊपर से आपको दो इंच की सिलाई ऊपर से और लगानी है, जैसे बेल्ट वाली साड़ी में लगाते हो उस तरह से, ठीक है। अब देखिए पीछे वाली जो डाट है ना वो मैंने यहाँ पे खोल के आपको दिखा दी। यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है, अंदर की तरफ सिलाई लगानी है, तो मैं दोनों पे लगा लूँगी सिलाई। तो मैंने यहाँ पे जो सिलाई लगा ली है, पीछे डाट की भी सिलाई लगा दी, उसको अटैच कर दिया है। आप डाट पहले भी बना सकते हो, लेकिन जो पहले बनाओगे ना डाट तो आपको पता नहीं चलेगा कि डाट किस साइड आ गई है, तो आप बाद में ही डाट को बनाइएगा। तो मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली, अच्छी तरह से पक्का कर लिया। उसके बाद आपको चोली वाला पार्ट इसके साथ अटैच करना, सेंटर को सेंटर से मिलाना है और इसको अटैच कर देना, सिलाई लगा लेनी है। तो मैं यहाँ पर इसको सिलाई लगा लेती हूँ दोनों की, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये सिंपल है, इसको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है, कमर को मतलब कमर वाली सिलाई लगा ली है, चोली को अटैच कर लिया। अब इसके बाद मैं स्लीव बनाऊंगी। स्लीव मैंने यहाँ पे डबल जो फ्रिल वाली बनाई, यानी कि डबल जो है ना अम्ब्रेला स्लीव होती है वो वाली बनाई है। ये सिंपल, ये भी मुश्किल नहीं है। तो मैं अटैच कर लेती हूँ। उसके बाद देखिए जो पल्लू बचा था ना, पल्लू की जो है तीन तरफ तो लेस लगाई हुई है, ठीक है, एक तरफ इसकी लेस नहीं है, तो वो मैं दिखा देती हूँ किस तरह से करना है। तो देखिए एक तरफ इसकी लेस नहीं है ना, तो जो मेरा ब्लाउज़ है ना उसमें लेस लगी हुई थी, ठीक है, वो मैं लेस को यहाँ पे यूज़ करूँगी। लेकिन ये छोटी है मेरी लेस, इसको मैं कैसे करूँगी, यहाँ पे ना साइड में थोड़े जो है ना पूरे में मैं थोड़ी थोड़ी प्लीट्स बना लूँगी और इसको अटैच कर दूँगी। जितनी लेस है ना इस हिसाब से मैं पल्लू को सेट कर लूँगी और अंदर प्लीटें बना लूँगी छोटी छोटी। पहले मैं सीधा इसको फोल्ड करूँगी कपड़े को, फिर उसके बाद लेस ऊपर से लगाऊंगी, मतलब प्लीट्स बनाते हुए। मैंने यहाँ पे पूरा गाउन को रेडी कर लिया है, मैंने यहाँ पे आपको समझाने की पूरी कोशिश की है। तो देखिए मुझे आशा है कि आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। देखिए इतना जल्दी जल्दी बताने के बाद भी मेरी वीडियो इतनी लंबी हो गई थी, फिर भी मैंने आपको बताने की पूरी तो कोशिश की है, तो इसलिए लाइक तो बनता ही है, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है और इस वीडियो को बनाने में मुझे पाँच दिन लगे हैं और इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी हुई है, इसलिए वीडियो को लाइक तो ज़रूर कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो कैसी लगी है, ये ड्रेस कैसी लगी है और ये ड्रेस का जो कलर है वो आपको कैसा लगा साड़ी का। और देखिए स्लीव भी कितनी प्यारी सुंदर लग रही है, स्लीव मुश्किल नहीं है, इसकी भी वीडियो मैंने डाली हुई है किस तरह से ये बनती है, तो आप चैनल में जाकर देख सकते हो। अगर आपको आसानी के साथ सिलाई सीखनी है तो चैनल के चैनल में जाकर एक बार विजिट ज़रूर करिएगा, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि मैं किस तरह से सिलाई जो वीडियो डालती हूँ। तो देखिए मैंने पल्लू में ये लेस को अटैच कर लिया है, प्लीट्स बना लिया और एक तरह मैंने ना इसके हुक भी लगाया है अटैच करने के लिए। आप अपने हिसाब से हुक लगा सकते हो, किस साइड आपको जो हुक लगाना है। तो इसी प्रकार मैंने गाउन में आई बना ली है एक तरफ, ठीक है। तो आप इस प्रकार जो ड्रेस बना सकते हो। देखिए अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख कर ड्रेस बनाओगे ना तो आप पुरानी साड़ी का यूज़ करिएगा, क्योंकि पहली बार में अगर आप बिगनर्स हो ना तो आपसे नहीं बन पाएगी। दूसरी बार बनाओगे ना पक्का हंड्रेड परसेंट आपसे बन जाएगी, क्योंकि आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा कि आपको किस तरह से कैसे बनानी है। तो आप ट्राई ज़रूर करिएगा और आसान है, बिल्कुल ही आसान है, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। मैंने प्रोसेस आपको पूरा समझाने की तो कोशिश की है, मैं आशा करती हूँ कि आपको पूरा समझ में भी आ गया होगा। और वीडियो को लाइक अभी तक आपने किया नहीं है, वीडियो को लाइक कर देना और शेयर भी कर देना, सब्सक्राइब भी कर लेना चैनल को। मिलते हैं फिर, बाय बाय।